Hello everyone, welcome back to the channel तो आज मैं आपके लिए लिए कराइमों ग्लास 10 से एक और important chapter जिसका नाम है The Sermon at Benares तो चलिए बिना किसी देर के इस chapter को शुरू करते हैं उससे पहले मैं आपको याद दिला दू कि वीडियो को लाइक कर देना और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर देना इससे मुझे बहुत ही साथा motivation मिलता है तो आपको अगर explanation पसंद आता है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर देना आप में से बहुत कमी लोगों जो लाइक और सब्सक्राइब करते हो इस चैनल को तो प्लीज कर देना ठीक है तो चलिए अब बिदा किसी देर के इस चैप्टर को शुरू करते हैं तो हमारा आज का जो चैप्टर है वो गौतम बुद्धा के बारे में हैं और गौतम बुद्धा को कौन नहीं जानता तो गौतम बुद्धा का जन्म एक नौथ इंडियन रॉयल फैमिली में हुआ था एस अ प्रिंस और उनका नाम था सिधार्थ गौतमा तो जब वो बारा साल के थे तो उन्हें घर से बाहर दूर भेच दिया गया था हिंदू स्क्रिप्चर्स पढ़ने के लिए और जब वो चार साल बाद लौट कर आते हैं तो उनकी शादी एक प्रिंसेस से हो जाती है और जल्द ही उन दोनों का एक बेटा हो जाता है और वो लोग 10 सालों तक अपनी एक अच्छी खासी रॉयल लाइफ जीते हैं तो जब प्रिंस यानि की सिधार्त गौतमा 25 यर्ज के थे तब उनकी लाइफ बिलकुल चेंज हो जाती है यानि जब उनको वर्ल्ड के सफरिंग्स के बारे में पता चलता है तो इसकी वज़र से उनकी लाइफ जो है वो पूरी चेंज हो जाती है तो एक बार प्रिंस हंटिंग के लिए जा रहे थे कि तभी उनको रास्ते में एक सिध आदमी दिखाई देता है यानि एक बिमार आदमी दिखाई देता है फिर उनको एक एजेट आदमी दिखाई देता है यानि एक बुढधा आदमी दिखाई देता है और फिर उनको एक funeral procession दिखाई देता है यानि कि जब लोग मर जाते हैं तो उनका जो क्रिया कर्म होता है जो funeral होता है वो चीज उन्हें दिखाई देती है और फाइनली उन्हें एक मौंक दिखाई देता है विक्षा मांगते हुए तो ये सभी चीजों को देख कर वो अंदर से इतना हिल जाते हैं इतना उनको धक्का लगता है कि वो वर्ल्ड में निकल परते है यानि अपना सब कुछ छोडशारके वो दुनिया में निकल परते हैं enlightenment की खोज में enlightenment यानि की spiritual knowledge की खोज में कि आखिर लोगों को sorrow क्यों होता है आखिर लोगों को दुख क्यों होता है तो वो साथ सालों तक इधर उधर भटकते रहते हैं फाइनली वो एक people tree के नीचे आकर बैठ जाते हैं और वो वो करते हैं यानि प्रतिग्या करते हैं कि वो तब तक उस पेर के नीचे से नहीं उठेंगे जब तक कि उन्हें enlightenment के बारे में पता नहीं चल जाता तो साथ दिनों के बाद यानि कि seven days के बाद उन्हें enlightenment के बारे में पता चल जाता है यानि उन्हें spiritual knowledge आ जाता है and then वो उस tree का नाम बोधी tree रखते हैं यानि जिसका मतलब होता है tree of wisdom and उसके बाद से वो लोगों को teach करने लगते हैं उन्हें बताने लगते हैं अपने जानकारी के बारे में and फिर उसके बाद वो अपनी जो knowledge है वो लोगों में बाटना शुरू कर देते हैं तो उस चाइम के बाद से उन्हें लोग बुध्धा कहकर बुलाने लगे. जिसका मतलब होता है The Awakened या फिर The Enlightened. तो गौतम बुध्धा ने अपना पहला सर्मन, सर्मन का मतलब होता है Religious Talk या फिर Moral Talk. तो गौतम बुद्धा ने अपना पहला सर्मन बनारस के सिटी में दिया था और बनारस को काफी ही जादा हौली यानि की पवित्र माना जाता है क्योंकि ये रिवर गंगा के यहां सिचुएटेड है ठीक है तो ये जो सर्मन है इसे आज भी वहां पर प्रिजर्व करके रखा गया है और आज भी ये वहां बहुत ही जादा फेमस है और इस सर्मन में लोगों के अन एंडिंग सफरिंग्स के बारे में बताया गया है तो अब यहां से हमारी एक स्टोरी शुरू होती है जो कि किसा गौतमी के बारे में है तो कहानी कुछ ऐसी है कि किसा गौतमी एक बच्चे को लेकर वो अपने नेबर्स के पास जा रही थी बार बार और वो उनसे एक ऐसा मेडिसिन देने के लिए कह रही थी जिसकी वज़ा से उसका बच्चा ठीक हो जाए तो लोग ये देखकर उसे पागल बोलने लगते हैं वो खहते हैं कि ये पागल हो गई है इसका मेडिसिन तो नहीं दे सकता कोई दवा तो नहीं दे सकता लेकिन हां मैं एक ऐसे फिजिशियन को जानता हूं जो की ऐसा कर सकते हैं तो ये सुनकर जो किसा गौतमी है वो उनसे प्रे करने लगती है और कहती है कि फ्लीज मुझे बताईए कि वो कौन है तो इस पर जो आदमी है वो reply करता है कि तुम सक्या मुनी बुद्धा के पास जाओ तो अब किसा गौतमी बुद्धा के पास जाती है और वो उनसे रोते हुए कहती है कि ओ लॉर्ड ओ मास्टर प्लीज मुझे एक ऐसा मेडिसिन दे दीजिए जिससे मेरा बेटा जो है वो ठीक हो जाए तो ये सुनकर जो गौतम बुद्धा है वो उससे कहते हैं कि ठीक है मैं तुम्हारे बच्चे को ठीक कर दूँगा लेकिन तो मुझे एक हैंड फुल ओफ मस्टर जीड ला कर दो तो ये सुनकर जो लेडी है वो बहुत ही जादा खुश हो जाती है कि उसे एक सिंपल सा टास्क करना है तो फिर जो बुद्धा है वो अपने बातों को कंटिन्यू करते हुए कहते हैं लेकिन वो मस्टर जीड तो मैंसे घर से लाना जहां पर जिस घर में कोई भी बच्चा, कोई भी हस्बेंट, कोई भी माता-पिता या फिर कोई भी फ्रेंड ना मरा हो यानि जिस घर ने अपने किसी भी रिलेटेव या किसी भी फैमिली मेंबर को खोया ना हो तो अब किसा गौतमी घर घर जाकर लोगों से मस्टर्ड सीड मांगने लगी तो लोग उसे मस्टर्ड सीड लाकर देने भी लगे लेकिन जब वो उनसे पूछती कि क्या आपके घर में कोई बेटा, बेटी, मदर, फादर, कोई भी फैमिली का मेंबर मरा है तो ये सुनकर जो लोग है वो उससे कहते कि ओ हमारे घर में तो रहने वाले यानि जिन्दा लोग कम है और मरने वालों की संख्या जादा है तुम हमें हमारे उन दुख के दिनों को फिर से याद मत दिलाओ एट लास्ट किसा गौतमी को एक भी घर ऐसा नहीं मिलता जहांपर किसी ने अपनों को नाख होया हो अब किसा गौतमी बहुत ही जादा परेशान और होपलेस हो जाती है और वो एक रोड के किनारे बैठ जाती है और सिटी के लाइट्स को देखने लगती है जो कि फ्लिकर कर रहे थे यानि बंद बुद बंद बुद कर रहे थे और फाइनली वो बुझ जाते हैं यानि बंद हो जाते हैं और चारों तरफ एकदम डार्कनेस फैल जाता है अंधेरा हो जाता है and then किसा गौतमी को realize होता है कि एक आदमी का life भी in lights की तरह ही है जो कि कुछ time तक flicker up होता है यानि कुछ time तक जलता है और उसके बाद बुझ जाता है extinguish हो जाता है and फिर वो अपने आप में ही सोचती है कि मैं अपने दुख में कितना selfish हो गई थी और वो सोचती है कि जो death है जो मृत्यू है वो तो सबके लिए common है और सबको एक न एक दिन मरना ही है और इस sorrow से भरे दुनिया में एक रास्ता ऐसा भी है जो हमें immortality की तरफ ले कर जाता है यानि जब हम लोग अपने सारे selfishness को त्याग देते हैं और हम दूसरों के बारे में सोचने लगते हैं तब हम immortal हो जाते हैं यानि हम मर कर भी अमर हो जाते हैं तो अब जो गौतम बुद्धा है वो कहते हैं कि इस mortal वाले दुनिया में यानि एक ऐसे दुनिया में जहां पर सबको मरना ही है और वो कहते हैं कि इस mortal वाले दुनिया में लोगों को troubles face करना पड़ता है उन्हें grief face करना पड़ता है उन्हें pain होता है तो अब वो कहते हैं कि उन लोगों को trouble face करना पड़ता है जो कि इस reality को accept नहीं करते कि सबको एक ना एक दिन मरना ही है तो लोगों को चाहिए कि वो इस चीज को accept कर ले और वो peacefully रहे फिर वो कहते हैं कि यहाँ पर जिसने भी जन्म लिया है उसे एक ना एक दिन मरना ही है और कोई भी रास्ता नहीं है जिसने जन्म लिया है उसको बचाया जा सके old age होने के बाद यानि कि बुढधा होने के बाद मौत होना तो निश्चित है और ये हमारे nature का एक पार्ट है यानि हर एक living being को एक ना एक दिन मरना है और ये nature का पार्ट है फिर वो example देते हुए कहते हैं कि जैसे एक पका हुआ फल होता है यानि एक ripe in fruit होता है उसे गिरने का डर होता है गिरने का खत्रा होता है ठीक वैसे ही इस mortal world में जिसने भी जन्म लिया है उसे मरने का तो है यानि उसे मरने का खत्रा तो है जैसे की एक मिठी का vessel जो होता है एक मिठी का बरतन जो होता है जिसे एक potter बनाता है और उस मिठी के बरतन के तूट जाने का खत्रा होता है ठीक वैसे ही हमारे life के साथ भी होता है इस mortal world में चाहे हम यंग हो या एडल्ट हो चाहे हम फूल हो या वाइस हो हम सबी को एक नएक दिन मरना ही है अब जो लोग मर जाते हैं उन्हें ही अपने लाइफ से छुटकारा मिल जाता है अपने जीवन से छुटकारा मिल जाता है कोई भी किसी को भी मरने से नहीं बचा सकता ना ही एक फादर अपने बेटी को मरने से बचा सकता है और ना ही कोई एक आदमी अपने किसी रिलेटिफ को मरने से बचा सकता है अब कोई आदमी किसी अपनों को मरते हुए देख सकता है उसके मर जाने पर रो सकता है लेकिन उसे मरने से बचा नहीं सकता जैसे कि किसी ox को, किसी bell को slaughterhouse में लेकर जाया जाता है उसे मारने के लिए ठीक वैसे ही जो death है वो हमारे साथ करती है यानि एक एक करके सभी लोगों को मरना ही है यानि एक एक करके सब कुछ खत्म हो जाता है तो इस mortal world में यानि एक ऐसे world में जहां पर सबको एक ना एक दिन मरना ही है यहां पर जो wise लोग होते हैं जो चलहाक लोग होते हैं जिने इस truth के बारे में सच्चाई के बारे में पता होती है वो किसी के चले जाने पर रोते नहीं हैं दुख नहीं मनाते हैं वही लोग असल में wise होते हैं चलहाक होते हैं जो कि किसी के चले जाने पर रोते नहीं हैं क्योंकि उनको पता होता है कि ये nature का एक नियम है और सबको इस नियम को follow करना ही है यानि सबको एक ना एक दिन नियां से जाना ही है तो अब जो गौतम बुद्धा है वो कहते हैं कि एक ऐसे चीज़ों को लेकर रोने से कोई फाइदा नहीं जिसको होना ही है यानि अगर कोई चला गया है कोई मर गया है तो वो हमारे रोने से या हमारे दुख मनाने से वो वापस तो नहीं आएगा लेकिन इससे जो हम रो रहे हैं जो हम दुख मना रहे हैं तो इससे हमारे बॉड़ी को ही सफर करना पड़ेगा हमें ही पेन होगा और जो रो रहा है वो खुद को ही बिमार कर लेगा तो ऐसे चीजों को लेकर रोने से जिसको होना ही है कोई फाइदा नहीं है और ऐसे रो कर या दुख मना कर हमें कभी भी पीस ओफ माइंड नहीं मिलेगा कभी भी हमें शान्तमन नहीं मिलेगा अब जिसको पीस ओफ माइंड चाहिए जिसको शान्तमन चाहिए उसको अपने आपको इन सभी sorrow, complain, grief इन सभी से दूर करना होगा अब जो भी इन सभी चीजों को लेकर दुख नहीं मनाएगा उसे automatically peace of mind मिल जाएगा और जो दुख नहीं मनाएगा उसे कभी दुख नहीं होगा तो जो सभी लोग इन सभी चीजों से उपर उठ जाएंगे यानि अपने आपको sorrow, grief और complain इन सभी चीजों से दूर कर लेंगे उन्हें peace of mind मिल जाएगा और उन्हीं लोगों को blessings मिलेगी So that's it ये था हमारा chapter आयोप आप लोगों को समझ में आ गया होगा तो वीडियो को एक like और चानल को subscribe करके ही जाना क्योंकि आप में से बहुत कम ही लोगों जो इस चैनल को subscribe करते हैं तो please वीडियो को like और चैनल को subscribe करके bell notification on करना मत भूलना क्योंकि ये तो आपके लिए free है लेकिन इससे मुझे बहुत ही जादा motivation मिलता है आपके लिए और भी जादा वीडियोस बनाने के लिए तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं आपसे next वीडियो में एक और नए चाप्टर के साथ तब तक के लिए हसते रहिए खुश रहिए जय हिंग जय भारत keep learning, keep growing